Welcome to Horticalger Pranément Nustri Horticalger Pranément Nustri में सभी किस्तान भायों का स्वागर आज इस डेट में विडियो में हम बात करेंगे van fruit के बारे में Pres nervon fruit का treatment कैसे रहता है ये इंडिया में कहा कहा हो रहा है और साथेज़ा हम बात करेंगे इसका treatment कैसा है, इसका प्रजाती कौन-कौन सा मिलता है और कौन सा fruit जो आज के डेट में इंडिया में सबसे यादा हो रहा है और सबसे main बात जो है इसमें गर्मी वाला इलाका में कौन सा fruit सबसे यादा हो रहा है इस वीडियो में हम बात करेंगे वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सबस्क्रेब कर लिए साथ इसाथ वीडियो को एक लाइक भी करदीजे तो सुरू में हम बात करते हैं पर्सिमोन फ्रोट का ओरिजिन कहां है पर्सिमोन फ्रोट पहले कहां उगाया गया था तो एक्चुली पर्सिमोन फ्रोट जो है पहले चाइना में उगाया गया था पर चाइना में उतना जदा अच्छे से ट्रीटमेंट यानि धंग से खेती न तो साथी सथ हम बात करते हैं कि इसमें पर्सिमोन में क्या-क्या वाराइटी मिलता है तो देखें पर्सिमोन में दो तरीके का वाराइटी मिलता है एक होता है अपका हैचिया वाराइटी दुसरा है आपका फुयो वाराइटी और साथी सथ हम बात करते हैचिया और फुयो में क्या खास बात होता है जैसे कि हैचिया जो वराइटी होता है इस वराइटी को आप फल को पेड़ से तोड़ने के बाद जो है तुरांत खा नहीं सकते हो तुरांत खाएंगे तो आपका अच्छा टेस्ट नहीं आएगा पूरा प्रॉपर टेस्ट नहीं आता है तो फ्रूट क पीड से हर्वेस्टिंग करने के बाद मिनिमम दस दिन बाद इसे खा सकते हो और 15 से 20 दिन इसे रखा जा सकते हैं तो नॉर्मली अगर आप किसी फ्रूट को मतलब इस वाराइटी को परसीमोन को अब बाहर एक्सपोर्ट करना चाहते हो तब जाके जो है आप हेच्चिया की फ खाना चाहते हो तो भी खा सकते हो यह भी आपको 10 से 15 दिन तक सर्वाइव कर जाता है फ्रूट तोड़ने के बाद तो काफी अच्छे कवारेटी है साथी सद हम बात करते हैं इस फ्रूट का खास बात क्या होता है तो नॉर्मली पहले आपको बता दिया नॉर्मली 15 से 20 दि होता है यह रोग मुक्त यानि इसमें कोई रोग नहीं होता है कोई बिमारी नहीं होता है और मार्केट का डिमेंड काफी अच्छे होता है आज के डेट में तो इंडिया भर के मार्केट में डिमेंड काफी अच्छे है साथी सद हम बात करते हैं कि यह जो परसिम होने है पर के डीट में इंडिया में फूयो वायाड़ी सबसे जदा हो रहे हुआ था, चोटे प्लांट में एक दम एक फ्रूट हाया था, तो इसे हम बता सकते हैं कि जो फूअ वराइटी है, फूअ वराइटी गर्मी व松्ण का मुंए ड पर्फेक्ट डिस्टेंस जब किसी फृट में नँऺ तो उसमें आपको ज्यादा हर्वेस्टिंग नहीं होता है। साथिसाद काफी सरीधि unusсть कहा तो इसं में पर्फेक्ट डिस्टेंस के जब हम बात करते हैं तो 10-12 पर्फेक्ट डिस्टेंस होता है इसka ज़से यहां पर नियर नियर मंडी हो चोटा मंडी या बड़े मंडी, वहां पर ले जा सकते हैं , यस काफी अच्छा से मार्कट मХार इसाधा यहां ले जाएगा, और साथशा इसका इसकामानोच काफी होने ऐसे बनाए जाया, तो dry fruit बनाने थे simple तरीका है, जो वीडियों आप देख सकते हैं यहाँ पर देखिए fruit को छिला जाता है, जो उपर का छिलका होते हैं, उसे निकाला जाता है पर उपर का जो डंठड होता है उसे डंठड को बीना उखाड़े यानि उसे डंठड को रखना होता है क्योंकि इसको टंगने के लिए जुलाने के लिए तो नर्मर्ली ंटाट को रख़के पूरा अग्दों ऊपर का हिस्सा जो है ऊपर का छिलका वला हिस्सा वो नीकाल दिजये, नीकालने के बाद इसे ऐसे टांग के रख़ देजैए उसके बाद यह तायर हो जाएगा अपका मेवा, यानि जो ड्राइ फ्रूट होता है वह ही ड विटमीन से है तो िस फृट को नॉर्मली देखिए जैसे कि वरेस्टेया कनमस्काइए जो होता है उसके लिए इस्तिमाल किया जाता है और पेट का समस्स दूर करने के लिए इस्तिमाल की जाता है में अजकी है अचरह का वराइटी है इस अचरह को आज घर्मी वारे एरिया जैंशे से अच्छे damn आ सही में काफ़ी अच्छे सह रहा हरें काफ़ी不是 है जह जहां ठांड अलाका है वह मैं कि महारे खर्मी लाका यहां पे की नहीं होगा तो इसका टेस्टिंग के लिए हमारे नस्त्री में एक पौधे लगायाता है जिसमें successful एक fruit हुआता है और काफ़ी tasty भी हुआता साथी साथ हम बात करते हैं कि वहाँ पे जैसे ठंड इलाका में जितना size होता है fruit का उतना ही size हुआता है और वज़से stem test आयाता है तो काफ़ी एक अ अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए स्तियार कर दीजिए साथी साथ आइसा वीडियो देखने आपको पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए वीडियो को इतना टाइम देके देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्या